Hey guys, Kushal here, you are watching Miner TechTips. और गाइस, कुछ दिन पहले मैंने अपने चैनल में एक nzxt का kraken X fifty three review करा था, जो कि एक बहुत ही बढ़िया two forty M A I liquid cooler है आपके सीपीयू के लिए। अगर आपके पास इंटेल के आई फाइव या फिर आई सेवन सीपीयूज है या फिर ए एम डी की तरफ से यहाँ पे ए एम डी का राइजन फाइव है या फिर राइजन सेवन है, तो ये वाला कूलर जो आपके लिए बहुत ही बढ़िया हो सकता है। इसका जो फुल रिव्यू है वो मैंने अपने चैनल में ऑलरेडी डाल रखा है, तो अगर आप वो वाला वीडियो को मिस कर रहे हो तो डेफिनेटली ऊपर आई बटन से उसको चेक कर लेना। बट वो वाला वीडियो में मैंने kraken x fifty three का एक प्रॉपर रिव्यू तो दे दिया, बट एक प्रॉपर unboxing वीडियो मैंने उस वीडियो में नहीं दिखाया। और मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि एक प्रॉपर unboxing वीडियो मैं अपने चैनल में डालने वाला हूँ। तो आज के इस वीडियो में हम लोग nzxt kraken X fifty three को unboxing करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि nzxt kraken X fifty three के साथ बॉक्स में आपको और क्या क्या मिल जाता है, ताकि आप परचेजिंग के टाइम आपको पता चले कि यहाँ पे आपको nzxt kraken X fifty three के साथ क्या क्या आता है, कौन से कौन से कनेक्टर्स आते हैं, कौन से कौन से ब्रैकेट्स आते हैं, ताकि आपको मतलब इसको परचेस करने में और ज़्यादा आसानी हो। ऑल्सो मैंने अपने सीपीयू में कुछ इस तरीके का ए आर जी बी लाइटिंग यहाँ पे करके रखा है, तो अगर आप इसके बारे में भी जानना चाहते हो, ये एक neon A R G B strip है। अगर आपको इसके बारे में जानना है तो मेक श्योर कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि इसका भी वीडियो बहुत जल्दी आने वाला है। ये कौन से ब्रांड का है, किस क्या इसका प्राइसिंग है, इसके साथ यहाँ आपको कौन से कौन से इफेक्ट्स मिल जाते हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये जो लाइटिंग इफेक्ट्स है इसको मैं, मैं अपने फ़ोन से ही कंट्रोल कर सकता हूँ और इसमें बहुत सारा लाइटिंग इफेक्ट्स हैं जिसको आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो एंड देखने में भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है। यहाँ पे आप देख ही सकते हो, काफ़ी एकदम यूनिक सा लग रहा है। तो अगर आपको ये वाला वीडियो देखना है, अगर आपको ये वाला वीडियो मिस नहीं करना है, तो मेक श्योर कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ ही साथ यहाँ पे बेल आइकन को भी दबा दो ताकि आप हमारे आने वाले कोई वीडियोस मिस ना करो, क्योंकि हम लोग इस तरीके का कॉन्टेंट हमेशा लेके आते रहते हैं। और अभी ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, चलो फटाफट से हम लोग nzxt kraken X fifty three को unboxing करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स में आपको क्या क्या चीज़ें मिल जाती है।
It's nothing left to see. It is time, let it be. Away from me, away from me. It's always you. It's
So N Z X T Kraken X fifty three कुछ इस तरीके का वायलेट एंड वाइट बॉक्स में आता है। सामने आपको मॉडल नंबर दिख जाता है and two forty M A I O cooler भी लिखा हुआ है। और इस साइड में आपको kraken x fifty three का पूरा प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, मतलब कि इसके सारे के सारे फीचर्स लिखा हुआ है डिटेल में। तो यहाँ से अगर आप पढ़ना चाहते हो तो यहाँ से आप पढ़ ही सकते हो। और पीछे के साइड में भी थोड़ा बहुत प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है and that's it about the box. तो अभी चलो फटाफट इस बॉक्स को ओपन कर लेते हैं और देख लेते हैं कि इस बॉक्स में आपको क्या क्या मिलता है kraken x fifty three के साथ। तो बॉक्स को ओपन करते ही सबसे पहले आपको मिल जाता है the user manual and मेरी मानो तो इसको पढ़ लेना एक बार, जिससे आपको इसको लगाने में या फिर इंस्टॉल करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होगा। और नहीं पढ़ना है तो मत पढ़ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि मैं इस चैनल में इसका एक इंस्टॉलेशन वीडियो भी लाने वाला हूँ बहुत जल्दी। तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ घंटा वाला आइकन को भी दबा लेना ताकि आप हमारे वो वाला वीडियो को मिस ना करो। और kraken x fifty three का फुल रिव्यू भी मैंने अपने चैनल में ऑलरेडी डाल दिया है, तो ऊपर आई बटन से आप वो वाला वीडियो को चेक कर लेना। इसके बाद आपको मिलता है एक micro U S B to U S B two point zero header cable, जिसके जरिए आप kraken x fifty three को nzxt का कैम सॉफ्टवेयर से कंट्रोल कर पाओगे। एंड ये केबल इनफ लॉन्ग है कैबिनेट के पीछे की तरफ से राउट करने के लिए। नेक्स्ट आपको मिलता है इसके सारे के सारे स्क्रूज इस कूलर को माउंट करने के लिए।
इंटेल और ए एम डी मदरबोर्ड में माउंट करने के लिए आपको इसमें सारे के सारे स्क्रूज मिल जाएगा, जिससे कि आप इसको आसानी से माउंट कर सकते हो। और एक्चुअली kraken x fifty three को माउंट करना भी काफी ज्यादा आसान है। प्लस इसका फुल इंस्टॉलेशन गाइड हमारे चैनल में बहुत जल्दी आने वाला है, तो मेक श्योर कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके, नेक्स्ट आपको मिलता है दो माउंटिंग ब्रैकेट, एक है इंटेल के लिए और दूसरा है ए एम डी के लिए। ए एम डी वाला ब्रैकेट को इंस्टॉल करना जो है काफी आसान है, वही इंटेल का जो ब्रैकेट है उसको इंस्टॉल करना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। इसके बाद आपको मिलता है दो nzxt के ए आर पी फैंस, जिसका क्वालिटी जो है काफी ज्यादा प्रीमियम है। आप इसको टच करके समझ जाओगे कि ये कितना अच्छा मटेरियल से बना हुआ है। ये फैंस जो है काफी ज्यादा स्टर्डी है एंड आपको इनका चारों तरफ रबर गार्ड भी देखने को मिल जाता है फैन का वाइब्रेशन नॉइस को कम करने के लिए। और ये आता है एक सेवन ब्लेड डिजाइन के साथ, और इनका जो ब्लेड डिजाइन है ना वो थोड़ा सा यूनिक टाइप का है, जिस वजह से आपको एयरफ्लो भी बहुत बढ़िया मिलता है ये सारे फैंस के साथ। एंड नंबर्स की बात करें तो इसका जो एयरफ्लो है वो है around seventy three point eleven C F M, जो कि काफी अच्छा है। तो इसके लिए huge thumbs up to N Z X T. और यहाँ पे फैंस का वायर्स भी आपको रबर ब्लेड देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से ये सारे फैंस का जो लाइफ है ना वो यहाँ पे और ज्यादा लॉन्ग लास्टिंग हो जाता है। नेक्स्ट आपको मिल जाता है एक hue to cable, जिसको आपको kraken x fifty three का पंप में लगाना है और इसके बाद आप कोई भी hue to devices को इस केबल में प्लग कर सकते हो। बट इसका जो दूसरा एंड है यहाँ पे आपको एक सेटा केबल मिल जाता है इस पंप को पावर अप करने के लिए, और एक three pin P W M fan port भी दिया गया है, जिसको आपको आपका सीपीयू फैन एरर में लगाना है to eliminate no fan connect error. And finally box में हमें मिल जाता है the Kraken X fifty three two forty M A I O cooler. And first hand feel की बात करते हैं, it is very premium and sturdy, finishing काफी अच्छा है and the radiator is actually little bit heavy as well as slim. और ये हमारा कूलिंग पंप, जिसको हाथ में लेके पहले आप नोटिस करोगे इसका round mirror design. But I know ये विदाउट लाइट काफी ज्यादा डल लगता है, बट एक बार आप इसको पावर से कनेक्ट करने के बाद you will be amazed by its R G B. But ये मिरर भी यहाँ पे आपको प्लास्टिक का ही देखने को मिल जाता है और देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रैच आ गया है, तो इसको ध्यान से यूज़ करना यूज़ करते टाइम, और मिरर में ज़्यादा कुछ यहाँ पे टच मत करना। और हाँ, आप इसका nzxt लोगो को रोटेट भी कर सकते हो इस बार कुछ इस तरीके से, और बीच का जो nzxt लोगो है उसका वर्टिकली या फिर हॉरिजॉन्टली किसी भी एंगल पे यहाँ पे आप रख सकते हो इसको रोटेट करके। ये जो है मुझे N Z X T Kraken X three series का काफ़ी ज़्यादा एंड हैंडी फीचर लगा है। और हाँ, इसका जो आर जी बी है उसका फुल्ली कस्टमाइज कर सकते हो, लाइक बहुत ही ज़्यादा कस्टमाइज कर सकते हो nzxt का कैम सॉफ्टवेयर से, मतलब कि एकदम नेक्स्ट लेवल कस्टमाइज कर सकते हो। और इसके ऊपर भी बहुत जल्दी हमारे चैनल में एक वीडियो आएगा, तो मेक श्योर कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना इसका R G B effects को देखने के लिए, और nzxt का कैम का जो सारे के सारे आर जी बी इफेक्ट्स है उसको देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। एंड ये थे सारे के सारे बॉक्स कंटेंट गाइस। अगर आपको इसका फुल रिव्यू देखना है तो वो मैं अपना चैनल में डाल रखा है, ऊपर आई बटन से उसको चेक कर सकते हो। और अगर आपको इसका इंस्टॉलेशन गाइड भी चाहिए तो वो भी हमारे चैनल में बहुत जल्दी आने वाला है, जहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि nzxt X fifty three को ए एम डी चिप्स के साथ, मतलब कि ए एम डी प्रोसेसर के साथ कैसे लगाते हैं। तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, साथ ही साथ घंटा ही बजा देना ताकि आप हमारे कोई वीडियोस आगे आने वाले मिस ना करो। तो इन द एंड अगर आप कोई क्वालिटी लिक्विड कूलर ढूंढ रहे हो जिसमें आपको लुक्स भी बहुत ही अच्छा मिल जाए और कूलिंग भी बढ़िया करवा दे, तो आप यहाँ पे N Z X T Kraken X fifty three पे नजर डाल सकते हो। बहुत ही बढ़िया ए आई ओ कूलर है ये, आपके इंटेल या फिर ए एम डी के सारे के सारे बहुत अच्छे अच्छे, मतलब कि यहाँ पे हाई एंड सी पी यू को भी कूलिंग बहुत ही अच्छा प्रोवाइड करवा सकता है। इसको अगर आपको खरीदना है तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको डायरेक्टली परचेस कर सकते हो, साथ ही साथ हमारे चैनल को सपोर्ट भी कर सकते हो।
And this was the unboxing guys, hope you like this video. And अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद है तो मेक श्योर कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करना। और गाइस मैं क्या बोल रहा था, हाँ और हाँ घंटा वाला आइकन को दबा लेना। और मैं आपसे एक और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय, सयोनारा और जो भी बोलते हैं bye.
Why do I keep feeling this pain? It's like I'm going for insane. It's nothing left to see. It is time, let it be. Away from me, away from me. It's always you.